इस वीडियो में सबसे आसान तरीके से आपको kali Linux को यूएसबी के अंदर Persistence install करना दिखाऊंगा। Persistence install के मतलब आप kali Linux के अंदर अगर आप कोई नया फोल्डर क्रिएट करोगे या फिर कोई टूल इंस्टॉल करोगे तो वो सेव रहेगा। अगर आप Pendrive को बाहर निकल के दूसरे कंप्यूटर पर उसको अटैच करोगे तो भी वो सेव रहेगा। इससे आपकी काम बहुत ही आसान हो जाएगा, एक ही काम बार बार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इसी को कहते हैं live persistence install. Kali Linux को डाउनलोड करने के लिए मैं सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में kali Linux लिख के सर्च करूंगा। सर्च करते सबसे पहले जो वेबसाइट आ जाएगा इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद आपको एकदम सामने डाउनलोड ऑप्शन मिल जाएगा। डाउनलोड के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत करना, वीडियो को डिटेल्स में देखना, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। कहीं पर भी वीडियो को स्किप मत करना। तो स्क्रॉल करके नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा live boot नाम से एक ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर से आपको इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पर 64 बिट 32 बिट दोनों ही है। मैं यहाँ पर 64 बिट को डाउनलोड करूँगा। डाउनलोड करने के लिए सिंपल डाउनलोड ऑप्शन के ऊपर क्लिक करो और ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा आपका। मैंने पहले ही डाउनलोड कर लिया है तो मैं दोबारा इसको डाउनलोड नहीं करूँगा, नहीं तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। मैं डाउनलोड को ऑफ़ कर देता हूँ। डाउनलोड का काम हो गया है। मैं ब्राउज़र को यहाँ से क्लोज़ कर दूँगा। kali Linux को Pendrive में इंस्टॉल करने के लिए आपको रूफस नाम की इस सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगा। इसको आप क्रोम ब्राउज़र में सर्च करके आसानी से इसको डाउनलोड कर सकते हो। इसको डाउनलोड करना बहुत ही ईजी है। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। आपकी कंप्यूटर के अंदर जितना भी Pendrive अटैच रहेगा सारे Pendrive यहाँ पर दिखेगा। मेरा में एक Pendrive है सोलह जी बी का, तो यहाँ पर दिखा रहा है मेरे को। तो मैं इसी Pendrive के अंदर kali Linux को इंस्टॉल करूँगा। तो यहाँ पर डिस्क ISO image जो दिखा रहा है यहाँ से सिलेक्ट कर लेना, आपकी सिलेक्ट करने से सिलेक्ट कर लेना यहाँ पर। तो मेरा kali Linux यहाँ पर है, ISO image जो है इसको क्लिक करेंगे, फिर इसको ओपन कर देंगे तो यहाँ पर ये आ जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा स्कैन लेगा। स्कैन लेने के बाद ये जो कुछ ऑप्शन है ऑटोमेटिकली जो सिलेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर कुछ छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। मेरा जो सोलह जी बी का Pendrive है मैं इसको दो पार्टीशन में डिवाइडेड करूँगा। पार्टीशन करने के लिए यहाँ पर आपको दिख जाएगा, तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो कितना आपको चाहिए kali Linux को इंस्टॉल करने के लिए। तो मैं यहाँ से एट नाइन जी बी में सेलेक्ट कर लूँगा, एट नहीं मैं नाइन जी बी यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर उसके बाद यहाँ पर जो ऑप्शन है सेम ही रहने देना, कुछ भी यहाँ से छेड़छाड़ नहीं करना है आपको। यहाँ पर एम बी आर है, एम बी आर को रहने देना। यहाँ पर जो ऑप्शन है आप देख लेना। यहाँ पर जो काली लाइव है इसको मैं चेंज कर दूँगा, सिर्फ काली रखूँगा मैं। तो आप यहाँ से कोई भी नाम इसको दे सकते हो। मैं सिंपल यहाँ पर काली दूंगा और मैं कुछ नहीं चेंज करूँगा। यहाँ पर सारे जो है यही रहेगा जो है, यहाँ पर मेरे को कुछ चेंज नहीं करना है। फिर उसके बाद नीचे आपको स्टार्ट बटन दिख जाएगा, स्टार्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर एक टूल डाउनलोड करने के लिए परमिशन मांग रहा है, तो मैं सिंपल इसको येस कर दूंगा और ये डाउनलोड डाउनलोड हो जाएगा। छोटा सा बस है।
तो बस ये डाउनलोड कंप्लीट हो गया, बहुत ही छोटा है तो ये डाउनलोड हो गया। उसके बाद फिर से आपके सामने एक ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आपको क्या है वार्निंग दे रहा है यहाँ पर कि आपकी Pendrive के अंदर जितना भी फाइल या कोई भी कुछ रहेगा, डेटा रहेगा, वो सारे डिलीट हो जाएगा। तो मैं इसको ये ओके कर दूंगा। ये जो इंस्टॉलिंग के प्रोसेस है इसमें थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा क्योंकि आपके Pendrive को ये पार्टीशन करेगा, उसके बाद आपकी जो सारे फाइल है उसको कॉपी करेगा, तो थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा। मैं वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर देता हूँ। Kali Linux live installing complete होने के बाद यहाँ पर सिंपली इसको क्लोज़ कर देना है आपको। फिर यहाँ से माई कंप्यूटर को ओपन करना है। यहाँ पर जो मेरा Pendrive है यहाँ पर दिखा रहा है, मैं इसको एक बार बाहर निकाल के कंप्यूटर से फिर इसमें अटैच करूँगा। तो मेरा जो kali Linux live install हो गया Pendrive के अंदर, यहाँ पर आप देख पाओगे इसका आइकन जो है चेंज हो गया है, ठीक है। तो अभी आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपकी जो कंप्यूटर है उसको एक बार शट डाउन कर देना है आपको। फिर आपको कंप्यूटर को ऑन करना है। ऑन करने के बाद आपको आना है बूट मैनेजर के अंदर। बूट मैनेजर किस तरीके से ओपन करते हैं अगर आपको नहीं पता है तो मैं शॉर्टकट में आपको बता देता हूँ कि एफ सेवन से लेके एफ ट्वेल्व के अंदर कोई भी एक की, की से आप बूट मैनेजर को ओपन कर सकते हो। अगर इससे भी ओपन नहीं होता है तो आप अपना कंप्यूटर का नाम लिख के आप क्रोम ब्राउज़र में सर्च करके ढूंढ लेना आपकी कौन सा की से बूट मैनेजर ओपन होता है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ से यूएसबी सेलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको इस तरीके से दिखेगा। यहाँ से आपको एकदम live system with USB persistence इसको सिलेक्ट कर लेना है आपको। फिर एंटर प्रेस करना है। फर्स्ट टाइम Kali Linux को ओपन होने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेगा, तो मैं यहाँ पर वीडियो को थोड़ा स्किप कर देता हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पर बहुत ही आसानी से Kali Linux को Pendrive के अंदर यूज़ कर रहा हूँ। कंप्यूटर पर इंस्टॉल किया बगैर ही बहुत ही आसानी से इसको यूज़ कर सकते हो आप। इसके अंदर मैं कोई भी फोल्डर क्रिएट करूँगा या फिर कोई टूल इंस्टॉल करूँगा, उसके बाद में Pendrive को अगर कंप्यूटर से बाहर निकाल के मैं दूसरे कंप्यूटर पर इसको अटैच करूँगा तो ये जो फोल्डर या फिर जो टूल मैं इंस्टॉल करूँगा तो सेम ही रहेगा, कोई भी इसमें चेंज नहीं होगा। मेरी ये वीडियो देखने के बाद भी अगर आपको Kali Linux install करने में कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। अगर आपको Kali Linux के बारे में और भी कुछ जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। मेरे इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो में एक लाइक और एक प्यारा सा कमेंट करके जाना। आप लोग अपना कीमती टाइम बर्बाद करके मेरी इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत ही बहुत ही धन्यवाद।